पौराणी कथा के नुसार भारत वर्ष में एक प्रतापी और दानी राजा राज करता था। वे नितिक गरीबों और ब्रहमनों की सायता करता था। लेकिन ये बात उसकी रानी को अच्छी नहीं लगती थी। वो नहीं गरीबों को दान देती नहीं भगवान का पूजन करती थी और राजा को भी दान देने से मना किया करते थी। एक दिन राजा शिकार खेलने बनको गए हुए थे तो राणी महल में अकेली थी। उसी समय ब्रस्पति देव सादु वेश में राजा के महल में भिक्षा के लिए गए और भिक्षा मागी। तब राणी ने भिक्षा देने से इंकार कर दिया और कहने लगी है साधु माराज मैं तो इस दान पुर्णे से तंग आ गई हूं मेरा पती सारा धन लुटाते रहते हैं मेरी इच्छा है कि हमारा धन नस्ठ हो जाए और फिर न रहेगा बास न बजेगी बासुरी साधु ने कहा देवी तुम तो आसों के लिए प्याव बनवाओ मुसाफिरों के लिए धर्म शालाइं खुलवाओ जो निर्धन अपनी कुमारी कर्ण्याओं का विवार नहीं कर सकते उनका विवार करा दो ऐसे और कई काम हैं जिनके करने से तुम्हारा यश लोग परलोप में फ्यालेगा परंतु रानी पर उपतेश का कोई प्रभाव नहीं पड़ा वो बोली महराज आप मुझे कुछ मत समझाइए मैं ऐसा धन ही नहीं चाहती जो हर जगा बाटती फिरूं तब साधु महरा ने उत्तर दिया यदि तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो तथास्तू तुम ऐसा करना कि ब्रस्त पति राज महां से आलोफ हो गए साधु के कही अनुसार सभी बातों को पूरा करते करते रानी को केवल तीन व्रस्तिवार ही भी देऴ कि उसकी सारी समस्त धन संपति नस्ठ हो गई अब भोजन के लिए राजा का परिवार तरसने लगा तब एक दिन राजा ने रानी से कहा कि है तुम यहीं रहो मैं दूसरे देश को जाता हूँ क्योंकि यहां पर सभी लोग मुझे जानते हैं इसलिए मैं कोई छोटा कार्य यहां नहीं कर सकता ऐसा कहकर राजा परदेश चला गया वहां वह जंगल से लकडियां काट कर लाता और शहर में बेशता इस तरह वह अपना जी दासी से कहा हे दासी पासी के नगर में मेरी बहन रहती है वे बड़ी धन्वान है तूँ उसके पास जा और कुछ लेया ताकि थोड़ी बहुत गुजर बसर हो जाए तब दासी राशी की बहन के पास कई उस दिन गुरुवार था और रानी की बहन उस समय ब्रस्पतिवार व्रत की कथा सुन रही थी दासी ने रानी की बहन को अपनी रानी का संदेश दिया लेकिन रानी की बड़ी बहन ने कोई उतर नहीं दिया जब दासी को रानी की बहन से कोई उतर नहीं मिला तो वह बहुत दुखी हुई और उसे क्रोध भी आया दासी ने वापस आकर रानी को सारी बात बता दी सुनकर रानी ने अपने भागी को बहुत कोसा उधर रानी की बहन ने सोचा कि मेरी बहन की दासी आई थी परंतु मैं उससे नहीं बोली इससे तो वह बहुत दुखी हुई होगी कथा सुनकर और पूजन समाफ्त करके वह अपनी बहन के घर आ गई और कहने बहन को विस्तार पूर्वक सुना दी रानी की बहन बोली देखो बहन के घर आखे लगी यह बहन मैं ब्रस्तिवार का व्रत कर रही थी तुम्हारी दासी मेरे घर आई थी परंतु जब तक तक रथा होती है तब तक न तो उठते हैं और नहीं बोलते हैं इसलिए मैं नहीं बोली कहो दासी क्यों गई थी रानी बोली बहन तुमसे क्या चुपाऊं हमारी घर में खाने को अनाज नहीं था ऐसा कहते कहते रानी की आखे भराई उसने दासी समेट पिछले साथ दिनों से भूके रहने की बात अपनी बहन को विश्तार पूर्वक सुना दी रानी की बह देखो बहन भगवान ब्रस्पती देव सभी की मनुकामनाई पूर्ण करते हैं देखो शायद तुम्हारे घर में अनाज रखा हो पहले तो रानी को विश्वास नहीं हुआ पर बहन के आगरे करने पर उसने अपनी दासी को अंदर भेजा तो उसे सचमुच अनाज से भरा एक विधी पूछ ली जाए ताकि हम भी व्रत कर सकें तब रानी ने अपनी बहन से ब्रस्पतिवार व्रत के बारे में पूछा उसकी बहन ने बताया ब्रस्पतिवार के व्रत में चने की दाल और मुनक्का से विश्णु भगवान का केले की जड़ में पूजन करें तथा के बाद जब गुरुवार का दिन आया तो रानी और दासी ने व्रत रखा गुर साल में जाकर चना और गुर लेकर आई फिर उससे केले की जड़ तथा विश्णु भगवान का पूजन किया अब पीला भोजन कहां से आए इस बात को लेकर दोनों बहुत दुखी थी क्योंकि उन्हाने व्रत रखा था इसलिए ब्रस्पति देव उनसे प्रसंद हुए और वे एक साधनन व्यक्ति का रूप धारण कर दो थालों में सुन्दर पीला भोजन दासी को दे गए भोजन पाकर दासी बहुत प्रसंद हुई और फिर रानी के साथ मिलकर भोजन ग्रहन किया उ दासी बोली देखो रानी तुम पहले भी इसी प्रकार आलसी करती थी तुम्हें धन रखने में कस्थ होता था इस कारण सभी धन नस्थ हो गया अब जब भगवान व्रस्पति की करपा से हमें धन मिला है तो तुम्हें फिर से आलसी होता है रानी को समझाते वे दासी ने कह हे रानी, बड़ी मुसीबतों के बार्थ हमने ये धन पाया है, इसलिए हमें दान पुर्णे करना चाहिए, भूखिये मनुश्यों को भूजन कराना चाहिए और धन को शुब कार्यों में खर्च करना चाहिए, जिससे तुम्हारे कुल का यश पढ़ेगा, स्वर्ग की ची आसन जमा कर बैठ गया, वह अपनी दश्या को याद करके व्याकुल होने लगा, वह दिन ब्रस्पतिवार का था, एक आएक उसने देखा कि निर्जनवन में एक साधू प्रकटवे, वह साधू वेश में और कोई नहीं बलकि स्वेम ब्रस्पति देवता थे, लकड़हा महारे इस उंसान जंगल में तु चिंता मगन क्यों बैठा है, लकड़हारे ने दोनों हाथ चोड़कर प्रणाम किया और उत्तर दिया, महात्मा जी आप तो सब को जानते हैं, मैं क्या कहूं, ऐसा कहकर राजा रोने लगा, और साधू को अपनी आत्मकथा सुनाई, तब मह आत्मा जी ने कहा, तुम्हारी इस्तरी ने ब्रस्पती के दिन ब्रस्पती भगवान का निरादर किया है, जिसके कारण रुस्ट होकर उन्होंने तुम्हारी ये दशा कर दी, अब तुम चिंता को दूर करके मेरे कहने पर चलो, तो तुम्हारे सभी कस्ट दूर हो और भगवान पहले से भी अधिक संपती देंगे, तुम ब्रस्पती के दिन कथा किया करो, दो पैसे के चने मुनक का लाकर उसका प्रसात बनाओ, और शुद्ध जल से लोटे में शक्कर मिलाकर अमृत तयार करो, कथा के पश्चार्थ, अपने सारे परिवार और कथा सुनन प्रेमियों में अमृत और परसात बाढ़ कर आप खुद भी ग्रहन करो, ऐसा करने से भगवान प्रस्पती देव तुमानी सब मनुकामनाई पोर्ण करेंगे, साधू के ऐसे वचन सुनकर लकढ़ारा बोला, हे प्रभू, मुझे लकड़ी बेचकर इतना पैसा नहीं मिलता जिससे भोजन करने के बाद में कुछ बज़ा सकूँ, और मैंने रातरी में अपने इस्त्री को व्याकुल देखा है, मेरे पास कुछ भी नहीं जिससे मैं उसकी खबर मंगा सकूँ, साधू महराज निका हे लकड़ारे, तुम किसी बात की शिंता मत करो, ब्रस्पती के दिन तुम रोजाना की तरह लकड़ियां लेकर शहर को जाओ, तुमको रोज से दोगुना धन प्राप्त होगा, जिससे तुम भली भाती भूजन कर लोगे और ब्रस्पती देव की पूजा का समान भी आजावेगा, इतना कहकर साधू महराज अंतरध्यान हो गए, धीरे धीरे स उस दिन से उसके सभी क्लेश तूर हुए, परन्तु जब दुबारा कुरुवार का दिन आया तो वह ब्रस्पती देव का पृत करना भूल गया, इस कारण ब्रस्पती भगवान नाराज हो गए, उस दिन उस नगर की राजा ने विशाल यर्गी का आयोजन किया, तथा शहर में ये घोशना करा दी कि कोई भी मनुष्य अपने घर में भोजन ना बनावे ना आग शिलावे, समस्त जनता मेरे यहां भोजन करने आवे, और इस आग्या को जो नहीं मानेगा उसे फासी की सजा दी जाएगी, इस तरह की घोशना संपुर्ण नगर में करवा दी गई, र रानी की द्रिस्टी उस खूटी पर पड़ी, जिस पर उसका हार लटका हुआ था, उस समय वे हार वहां पर दिखाई नहीं दिया, तो रानी ने निश्चे किया कि मेरा हार इसी मनुष्य ने चुरा लिया है, और उसी समय सिपाहियों को बुलवा कर उसको कारागार में इधर जब लकड़हरा कारागार में पड़ गया, तो बहुत दुखी होकर विचार करने लगा कि नजाने कौन से पुर्व जनम की कर्म से मुझे ये दुख प्राप्त हुआ है, और दुखी होकर उसी साधू को याद करने लगा, जो कि जंगल में मिला था, उसी समय ततकाल ब्रस्पती देव साधू के रूप में प्रकट हुए और उसकी दशा को देख कर कहने लगे, अरे मुर्ख, तुने ब्रस्पती देव की कथा नहीं की, इस कारण तुझे ये दुख प्राप्त हुआ है, अब चिंता मत कर, ब्रस्पतिवार के दिन कारागार के दर्वाजे प स्वपन में कहा, हे राजा, तुमने जिस आदमी को कारागार में बंद कर रखा है, वे निर्दोश है, वे राजा है, उसे छोड़ देना, रानी का हार उसी खूटी पर लटका है, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, तो मैं तुम्हारी राजी को नस्ट कर दूँगा, इस तरह रातरी के स्वपन को देखकर राजा प्रात्यकाल उठा, और खूटी पर हार देखकर लकड़ हारे को बुलाकर शमा मागी, तथा लकड़ हारे को योग य सुन्दर वस्त्र आभुशन देकर विदा कर दिया, ब्रस्पती देव की आग्या नुसार लकड़ हारा अपने नग शाला हैं, तब नगर के सभी लोग कहने लगे ये सब तो रानी और बांधी के हैं, राजा को बहुत आश्चरी हो और गुस्सा भी आया, जब रानी ने ये खबर सुनी कि राजा आ रहे हैं, तो उन्होंने बांधी से कहा कि हे दासी देख, राजा हमको कितनी बुरी हालत मे छोड़ गए थे, हमारी ऐसी हालत देख कर वो लोट न जाएं, इसलिए तो दरवाजे पर खड़ी हो जा, आग्या नुसार दासी दरवाजे पर खड़ी हो गई, राजा आये तो उन्हें अपने साथ लिवाल आई, तब राजा ने क्रोध करके अपनी रानी से पूछा कि य परन्तु मैं प्रति दिन दिन में तीन बार कहानी और रोज ही वरत किया करूँगा, अब हर समय राजा के दुपटे में चने की दाल बंदी रहती, तरथा वे दिन में तीन बार कहानी कहता, एक रोज राजा ने विचार किया कि चलो अपनी बहन के यहां हो आवे, इस तरह अनिश्यकर राजा घोडे पर सवार होकर अपनी बहन के यहां को चलने लगा, मार्ग में उसने देखा कि कुछ आदमी एक मुर्दे को लिये जा रहे हैं, उन्हें रोग कर राजा कहने लगा, अरे भाई हो, मेरी ब्रस्पतिदेव की कथा सुन लो, वे बोले, लो, हमारा त थी कि वहम मुर्दा हिलने लगया, जब कथा समाप थुई, तो राम राम करके वहमनिश उठकर खड़ा हो गया, आगे मार्ग में उसे एक किसान खेत में हल चलाता मिला, राजा ने उसे देखकर उससे कहां कि अरे भाईया, तुम मेरी ब्रस्पतिवार की कथा सुन लो, उस किसान के पेट में बड़ी जोर का दर्द होने लगा, उस समय किसान की मा रोटी लेकर आई, उसने जब ये देखा, तो अपने पुत्र से सब हाल पूछा, और बेटे ने भी सभी हाल कह दिया, तो वह बुड़िया दोड़ी दोड़ी उस घुर सवार के पास गई, और उ पहुच गया तो बहन ने अपने भाई की खूप महमाने की, दूसरे रोज प्रात्यकाल जब राजा जगात तो देखने लगा कि सभी लोग भोजन कर रहे हैं, राजा ने पनी बहन से कहा कि ऐसा कोई मनुश्य है यहां, जिसने भोजन ना किया हो मेरी ब्रिस्वतिवार की कथा सुले, बहन बोली, ही भाईया, यह देश तो ऐसा ही है, पहले यहां लोग भोजन करते हैं, बाद में अन्ने कोई काम करते हैं, अगर कोई पड़ोस में हो तो देखाऊं, वह ऐसा कहकर देखने चली गई, परंतु से कोई ऐसा विक्ति नहीं मिला, जिसने भोजन ना कि त्यार हो गया, राजा ने जाकर ब्रस्पतिवार की कथा कही, जिसको सुनकर उसका लड़का ठीक हो गया, अब तो राजा की चारतरा प्रशंसा होने लगी, एक दिन राजा ने अपनी बहन से कहा कि हे बहन, अब हम अपनी घर को जाएंगे, तुम भी तयार हो जाओ, राज मैं तो चलूँगी, पर कोई बालक नहीं जाएगा, राजा बोला, जब कोई बालक ही नहीं चलेगा, तब तुम भी क्या करोगी, और बड़े दुखी मन से राजा अपने नगर को लोट आया, राजा ने घर आकर अपनी राणी से कहा, हम निर्वन्शी राजा है, हमारा मु सबी सोल स्तियागते तेरी राणी गर्ब से है, राजा को ये बात सुनकर बड़ी खुची हुई, नवे महिने में राणी के गर्ब से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ, तब राजा बोला, हे राणी, इस तरी बिना भोजन के रह सकती है, पर बिना कहे नहीं रह सकती, सबी राणी ने कहा, घोड़ा चड़कर तो नहीं आई, गधा चड़ी आई, राजा की बहन बोली, भाबी, मैं इस प्रकार नहीं कहती, तो तुम्हें अलाद कैसे मिलती, ब्रस्पति देव, ऐसे ही है, जैसी जिसके मन में कामनाई हैं, सभी को पोर्ण करते हैं,